जय हिंद साथियों साथियों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं UPSSSC PET की जो वैकेंसी आई है, अगर आप उसके लिए फार्म अप्लाई करना चाहते हैं मोबाइल फ़ोन से तो आपको फ़ोटो और signature की साइज़ क्या रखना है और आपको रिसाइज कैसे करना है, फ़ोटो को किस प्रकार से अपलोड करना है और signature को हिंदी या इंग्लिश में किस किस माध्यम से अपलोड करना है और या दोनों माध्यम से अपलोड करना है या हिंदी या इंग्लिश में। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाते हैं कि किस प्रकार से आपको फ़ोटो और signature को रिसाइज करना है। तो नोटिफिकेशन से हमने यहाँ स्क्रीनशॉट लगा दिया है। आपकी फ़ोटो की साइज़ जो होनी चाहिए वो 50 केबी के अंदर होनी चाहिए। अधिकतम जो है आपकी फ़ोटो की साइज़ जो होनी चाहिए 50 केबी की होनी चाहिए और आपका जो फ़ोटो होना चाहिए वो सिक्स मंथ पुराना नहीं होना चाहिए, यहाँ पर बता दिए गया है नोटिफिकेशन में। और आपका signature की साइज़ जो होनी चाहिए तीस के बी के अंदर होनी चाहिए। तो आज आपको हम मोबाइल फ़ोन से बना के सिखाते हैं। तो सर्वप्रथम आपको आना है मोबाइल स्क्रीन में। मोबाइल स्क्रीन में आप प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड कर लेना, जिस ऐप का नाम है फ़ोटो पिक्चर रिसाइजर। यहाँ आओगे तो कुछ इस प्रकार से इस ऐप को ओपन करोगे तो कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ सेलेक्ट फ़ोटो पे आप क्लिक करोगे या टेक फ़ोटो पे, तो हम सेलेक्ट फ़ोटो पे क्लिक करके हमारे गैलरी से हम फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। तो हम जो है यहाँ फ़ोटो अपनी सेलेक्ट कर लिए हैं। हमें जो है पचास के बी के अंदर यहाँ फ़ोटो की साइज़ बनाना है। इसी के अंदर अधिकतम हमारे के जो साइज़ होनी चाहिए पचास के बी की होनी चाहिए। तो यहाँ आओगे तो आपको फाइव ऑप्शन दिखाई देगा, आप यहाँ क्रॉप कर सकते हो। तो हम रिसाइज के ऑप्शन पे क्लिक करके जो है इसे जो है आसानी से हम बना देंगे। तो यहाँ फाइल साइज़ पे आओगे तो यहाँ फाइल साइज़ बहुत सारा माध्यम आपको दिखाई देगा। यहाँ ऑटोमेटिक बहुत सारे माध्यम यहाँ पर आपको बन के दिखाई देते हैं, लेकिन हम जो है कस्टम के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कस्टम के ऑप्शन पे क्लिक करोगे भाई ना, तो यहाँ पर आपको जो है अपने फ़ोटो की साइज़ जो है पचास के बी के अंदर या पैंतालीस के बी या पैंतीस के बी या चालीस के बी आपको रख के आसानी से यहाँ के बी के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ आप आसानी से आप बना सकते हो। तो मोबाइल फ़ोन से आसानी से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो मोबाइल फ़ोन से अपना फार्म अप्लाई करते हैं, तो आसानी से अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ ओके के बटन पे क्लिक कर देंगे। हमने पैंतालीस के बी क्लिक करके जो है बना दिया है। तो हमारी यहाँ पर चौवालीस के बी की फ़ोटो की साइज़ बन गई है। यह आसानी से UPSSSC PET 2023 की जो वैकेंसी आई है, यहाँ आसानी से आप अपलोड कर दोगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आपका फार्म एक्सेप्ट हो जाएगा, आप मोबाइल फ़ोन से आसानी से भर सकते हो। तो यहाँ फोर्टी फोर के बी की हमारी बन गई है। हम जो है अब signature को कुछ इसी प्रकार से बनाएंगे। यहाँ पर हम जो है सिलेक्ट फोटो पे क्लिक करके signature को सिलेक्ट करेंगे। signature को सिलेक्ट करने के बाद हमारे देखिए एक सौ एक तीन मतलब एक तीन एम बी की दिखाई दे रहा है, वन एम बी से ज़्यादा भी दिखाई दे रहा है। तो हम इसे क्रॉप के ऑप्शन पे क्लिक करके इस फोटो को क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के बाद आपकी साइज़ जो है छोटी हो जाएगी। उसके बाद हम रिसाइज के ऑप्शन पे क्लिक करके इस फोटो को रिसाइज कर देंगे। तो हम पहले इसके क्रॉप करते हैं। क्रॉप करने के बाद हम आप हम इसे रिसाइज करेंगे। तो हम इन्हें इसे क्रॉप कर दिया। कुछ इस प्रकार से आपको हिंदी आपको जो फ़ोटो जो है जो signature है आपको उसे पहले इंग्लिश में लिखना है, उसके बाद आपको हिंदी में लिखना है। तो कुछ इस प्रकार से आप आसानी से डायमेंशन भी से सेलेक्ट कर सकते हो। फाइल साइज़ यहाँ पर हम जो है तीस के बी के अंदर हमें सेलेक्ट करना है, तो यहाँ तीस के तीस के बी के जो है यहाँ पर इसके अंदर ही आपको सेलेक्ट करके आसानी से आप अपलोड कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में आपको हमने बता दिया है किस प्रकार से आपको फ़ोटो और signature को रिसाइज करना है और आप आसानी से मोबाइल फ़ोन से अपना फार्म अप्लाई कर सकते हो। तीस के बी की आपको जो है signature की साइज होनी चाहिए। आपको पहले इंग्लिश में लिखना है, उसके नीचे आपको हिंदी में लिखना है। आसानी से आपका फार्म एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और आपका फ़ोटो जो है बन के तैयार होगा तो रिसाइज्ड फ़ोटो में।